What's up guys, आज हम देखने वाले हैं Brahmos missile secret leaked to Pakistan shocking honey trap case. तो prashant dhawan सर की वीडियो है और भैया क्या कुछ है, मतलब एक हनी ट्रैप का तब भी तो आया था, इसरो का या किसका आया था, साइंटिस्ट उनकी लीक हुई थी, तो ये उसी से जुड़ा मामला है।
एक और में हाँ साइंटिस्ट थे बहुत बड़े हाँ।
देखते भैया क्या कुछ पता लगता है इन्फॉर्मेशन। और ये हनी ट्रैप का आप ये समझो, सिर्फ ये डिफेंस सेक्टर में ही नहीं, ये आम जनता के साथ भी ऐसे फ्रॉड करते हैं।
हर सेक्टर में हाँ।
आपको लोन का बन के, कैसे बन के, या गर्लफ्रेंड है इंस्टाग्राम पे ऐसे लड़की, किसी भी तरीके से इंसान फंस सकता है। तो पहले तो आप सावधान रहें चीजों से। देखते पूरी वीडियो, वन टू थ्री गो।
नमस्कार, नहीं welcome you to studyiq। मैं हूं prashant dhawan। नाउ जब भी ऐसे केसेस सामने आते हैं गुस्सा भी आता है और काफी हद तक फिर ये भी सोचता हूं कि कोई आदमी ऐसा कैसे कर सकता है। यहाँ पे बिल्कुल आप ठीक पढ़ रहे हैं, एक आदमी भारत में गुजरात में हनी ट्रैप हो गया ऑनलाइन, उसको लगा, मतलब लिटरली यहाँ पे आप आर्टिकल पढ़ सकते हैं, हनी ट्रैप्ड, एक पाकिस्तानी एजेंट ने एक्टिंग करी कि वो एक भारतीय महिला है, आईबीएम की एम्प्लॉई है, उसका नाम है सोनल गर्ग। एक आदमी को आशिकी हो गई इंटरनेट पर ऑनलाइन, उसको लगा कि बस अब मेरी गर्लफ्रेंड बन गई है, और अब उसके लिए वो डीआरडीओ पर स्पाइंग शुरू कर चुका था और एक बार को ब्रह्मोस जैसे इंपॉर्टेंट मिसाइल की जो सेंसिटिव इंफॉर्मेशन है ये भी शेयर करने को तैयार हो गया था। यहाँ पे आप देख पाएंगे, man honey trapped by ISI handler to share info on missiles drones held in Gujarat.
कर दी क्या information share?
Now ये पूरा केस क्या है इन डिटेल हम जानेंगे, मगर इस News को डिस्कस करना मैं कहूँगा बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आज भी हमारा देश अगेन बहुत बड़ा है, विभिन्न लैंग्वेजेस हैं, विभिन्न रीजन्स हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि हर जगह लोगों को एक बात समझ में आ जाए कि अगर उनकी नौकरी कहीं ना कहीं डिफेंस क्षेत्र से रिलेटेड है या फिर in simple words even government job भी है ना, तो ऑनलाइन उनको बहुत ही ज़्यादा अलर्ट रहना
तो बहुत चांसेस है, बहुत चांसेस है,
हाँ हाँ।
होगा। अगर फेसबुक पर, व्हाट्सएप पर कोई गुमनाम नंबर या कोई गुमनाम अकाउंट जिससे कोई रिलेशन नहीं है आपका, आपको पता ही नहीं है कहाँ से ये महिला कहाँ से आई है, कौन है, अचानक से इंटरेस्ट शो करना स्टार्ट कर दे, इमीडिएटली कान खड़े हो जाने चाहिए, अलर्ट हो जाना चाहिए आदमी को, क्योंकि पॉसिबिलिटी है कि इन रियलिटी वहां पे कोई महिला ना हो, ये हो सकता है, ये हो सकता है, ये दोनों हो सकते हैं, हमें पता नहीं है
कोई भी हो सकता है।
हम्म।
कि पीछे कौन है। क्योंकि पाकिस्तान के लिए मैं कहूँगा अपेरेंटली ये बहुत ही ज़्यादा सिंपल तरीका है भारत में जासूसी करने का, क्योंकि लगातार इन्होंने ये ट्राई किया है और इनको लगातार सफलता मिली है।
हाँ।
I am sure आपको पता होगा डीआरडीओ के एक साइंटिस्ट पर आज के समय केस चल रहा है कि ये हनी ट्रैप हो गए थे।
हाँ, डीआरडीओ एक साइंटिस्ट जब पहले आई थी
पाकिस्तान में बैठा हुआ कोई आदमी, महिला, हमें पता नहीं है, again we have no idea who that person is.
पता है हाँ।
वो ऑनलाइन इनसे काफ़ी बातें करता था, इनको लगा कि बस आशिकी हो गई है, और उसके बाद एक बार को बहुत सारे डिफेंस के जो सीक्रेट्स हैं ये भी लीक कर दिए गए थे।
हम्म। वो हाँ।
तो आप सोच कर देखिए पाकिस्तानी आईएसआई के लिए कितना आसान है ये, कोई एजेंट इंडिया में नहीं भेजना, कोई जोखिम नहीं उठाना आपको, डीआरडीओ की लैब में घुसने की आपको कोशिश नहीं करनी।
कितना हाँ। वहीं बैठे बैठे हाँ।
आपको क्या चाहिए, बस एक शरारती सा कोई आईएसआई एजेंट हो,
हनी ट्रैप करके बस उस तरीके से। हाँ
हम्म।
उसको फोन दे दो, डेटा डाल दो फाइव जी का, उसने नकली सा अकाउंट बना दिया सोनल गर्ग या फिर किसी भी फीमेल नाम का, और कोई लोनली सा डीआरडीओ का कोई एम्प्लॉय देख लिया, या फिर इंडियन डिफेंस इंडस्ट्री से रिलेटेड कोई कंपनी है, उसका कोई एम्प्लॉय अगर ढूंढ लिया, बस आपका काम शुरू, आपको बैठे बैठाए भारत में एक जासूस मिल गया और आपको पेमेंट भी नहीं करनी क्योंकि पेमेंट के रूप में आप ऑनलाइन प्यार दे रहे हो।
कोई देख ले हाँ।
और अभी गुजरात में जिस आदमी का अरेस्ट हुआ है उसका केस भी काफ़ी हद तक ऐसा ही है।
हम्म।
यहाँ पे आप देख पाओगे the ISI handler lured accused Praveen Mishra, नाम है इस आदमी का Praveen Mishra, through a fake Facebook profile of Sonal Garg. अब आप इमेजिन कर सकते हैं क्या होगा, ये ऑनलाइन बैठा होगा फेसबुक पर, अचानक से फ्रेंड रिक्वेस्ट आई किसी सोनल गर्ग से, ठीक है।
हम्म।
अब ये क्लेम करती है कि ये काम कर रही है इंडिया में in a major
IT में जब आईबी
वाह।
IT firm IBM. Immediately एक आदमी को शक हो जाता है, ठीक है, कोई अचानक से फीमेल जिसको मैं जानता ही नहीं हूँ, कोई रिलेशन नहीं है, कोई मेरी फ्रेंड की फ्रेंड नहीं है, कोई एक दूर दूर
हाँ।
दूर दूर तक कुछ नहीं
से मेरी फैमिली से कोई नाता नहीं है, अचानक से मुझे फ्रेंड रिक्वेस्ट भेज रही है और सडनली she is interested, और फिर इवेंचुअली उसके इंटरेस्ट कहाँ तक पहुँचते हैं, उसको इंडिया की ड्रोन मैन्युफैक्चरिंग में इंटरेस्ट है, उसे भारत के मिसाइल्स में इंटरेस्ट है, उसे
ये तो बहुत इजी है, हम भी सीधा ब्लॉक करते हैं ऐसे तो। ये देख।
गजब भैया,
ब्रह्मोस मिसाइल में इन पर्टिकुलर बड़ा इंटरेस्ट है। ऑब्वियसली कान खड़े हो जाते हैं, आपको पता लग जाता है कि अच्छा यहाँ पे मेन इंटरेस्ट मैं नहीं हूँ, मेन इंटरेस्ट इंडिया के डिफेंस सीक्रेट्स हैं।
हम्म। हाँ।
और इंडिया के लिए यहाँ पे अच्छी बात यह है कि थैंकफुली ये आदमी डीआरडीओ के लिए काम नहीं करता था, मगर आज के समय देखिए भारत की जो डिफेंस इंडस्ट्री है इसका बड़ा विस्तार हो रहा है। एग्जाम्पल के लिए मैं आपको बताऊं तो अगर ब्रह्मोस मिसाइल को अगर हम देखें ना, अभी के लिए जो इसकी मैन्युफैक्चरिंग भारत में होती है ये एक इंटीग्रेटेड कॉम्प्लेक्स है, हैदराबाद वहाँ पे होती है, उसके अलावा राजस्थान में भी है, एक केरला में भी कुछ इनके सेंटर्स हैं, वहाँ पर काफ़ी हद तक असेंबली मैन्युफैक्चरिंग होती है।
हैदराबाद में
और बहुत ही जल्द आप देखोगे 2026 तक ब्रह्मोस मिसाइल हम मैन्युफैक्चर कर रहे होंगे लखनऊ में। ये बात रिसेंटली भारत के रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह जी ने कही है कि BrahMos production set for Lucknow by 2026।
भाई छब्बीस
और ऐसा नहीं है कि ब्रह्मोस को जब हम बिल्ड कर रहे होते हैं तो सारे कंपोनेंट सब कुछ जो इस मिसाइल में चाहिए होता है सब एक ही सेंटर से बनता है। आपको काफ़ी बार प्राइवेट कंपनी से कुछ केमिकल्स चाहिए, कुछ सर्टन टाइप का एलॉय चाहिए, कुछ सर्टन टाइप की आपको चिप्स चाहिए। ये सारी चीज़ें काफ़ी बार ना आप प्राइवेट कंपनी से प्रोक्योर करते हो और फिर उनको असेंबल करके उनको जोड़ के इवेंचुअली एक टेक्नोलॉजी के साथ मिसाइल बिल्ड किया जाता है एक फैसिलिटी में। तो अब प्रॉब्लम देखिए ये है कि ये जो आदमी था ये एक प्राइवेट कंपनी में काम करता था जो इससे पहले हैदराबाद में थी, ये हैदराबाद में रहता था ये आदमी। तो पॉसिबिलिटी है कि वहाँ पर जो इंटीग्रेटेड कॉम्प्लेक्स है हैदराबाद ब्रह्मोस मिसाइल का, वहाँ पे कुछ स्पाइंग की गई हो, अभी डिटेल सामने आई नहीं है।
उसे करना
और आप सोच कर देखिए इन द फ्यूचर जब हम बहुत सारी ब्रह्मोस मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटीज इंडिया में बना देंगे, पाकिस्तान की आईएसआई के लिए टारगेट्स ही टारगेट्स हैं। उनको बस एक लोनली सा आदमी देखना है जिसको पता
एक बंदा ढूंढा कोई भी,
बस हाँ।
नहीं है हनी ट्रैप के बारे में किस तरीके से पाकिस्तान की इंटेलिजेंस एजेंसीज काम करती है और इंडिया के डिफेंस सीक्रेट्स एक बार को लीक हो सकते हैं। So this is a huge concern for India.
Praveen Mishra करके एक व्यक्ति मिले, उनका मोबाइल फोन चेक किया था। उस मोबाइल फोन पे जो इंफॉर्मेशन हमें मिली उस आधार पर हमने एक ऑफेंस आईपीसी 123 IT act का और कॉन्स्पिरेसी का ऑफेंस रजिस्टर किया। इसमें मुख्य जो माहिती ये है, पाकिस्तान का आईएसआई हैंडलर खुद का नाम सोनल गर्ग करके बताती और वो आईबीएम चंडीगढ़ में काम करती ऐसे बोल के हनी ट्रैप करने की कोशिश की और हनी ट्रैप में प्रवीण मिश्रा ट्रैप हुए।
हम्म।
ना सबसे ज़्यादा कंसर्न की बात यह है कि सीआईडी के जो राजकुमार पांडियान साहब हैं, उन्होंने ये भी कह दिया कि शी, शी मतलब कि जिस आ-, जिस औरत से या जो भी था जिससे बात कर रहे थे प्रवीण मिश्रा, जिनको लगता था कि ये अब इनकी एक ऑनलाइन, अ, लव इंटरेस्ट है, she got Praveen Sharma to extract India's defence related information.
जिस लड़की की बात करी जा रही है
तो जो इन्फॉर्मेशन थी वो एक्सट्रैक्ट हो चुकी है। आगे उन्होंने ये भी कह दिया कि Praveen Mishra has been investigated and further investigation is going on.
निकाल
The ISI handler even tried to install malware in Praveen Mishra's office server.
ओ भाई।
जो इनका ऑफिस सर्वर है जहां पे कहीं ना कहीं इंफॉर्मेशन स्टोर्ड होगी कि किस
ऑफिस सर्वर के अंदर, ओ भाई
हैक पूरा।
तरीके से डिफेंस इक्विपमेंट हम बनाते हैं, कौन सा मटेरियल लगता है, ये सारी इंफॉर्मेशन निकालने के लिए एक मैलवेयर भी इंस्टॉल करवाने की कोशिश की गई थी। इस हद तक मामला आगे बढ़ गया था।
साइबर क्राइम कितने बड़े लेवल पर बढ़ेगा देख लेना,
इट इज़ रियली सैड कि ऐसा इंसिडेंट सामने आया है।
हाँ।
ऑब्वियसली, uh, प्रवीण मिश्रा की भी काफ़ी इन्वेस्टिगेशन की जाएगी, केस वगैरह होगा, बट, uh, अभी के लिए मैं ये कह सकता हूँ होपफुली इंडिया के ज़्यादा कुछ बड़े इंपॉर्टेंट जो सीक्रेट्स हैं ये लीक नहीं हो
हम्म।
वो ना लीक हो।
गए होंगे। बट अगेन जिस टाइप की हेडलाइन सामने आ रही है कि info on missiles, drones, God knows के कौन कौन सी इंफॉर्मेशन पाकिस्तान की आईएसआई के पास अभी तक जा चुकी है।
एक सबसे बड़ी बात यह है कि हनी ट्रैप, ये डिफेंस सेक्टर में अगर हम बात कर रहे हैं हम वीडियो के थ्रू, लेकिन ये
लेकिन मुझे समझ नहीं आ रहा, ये तो इतने बड़े बड़े लेवल पे बैठे हैं, जैसे जिनको भी अभी ये करा है, तो मतलब इस लेवल पे भी कैसे इतना वो हो सकता है कि मतलब ऑनलाइन कैसे इतने डम हो सकते हैं यार।
इतना डम नहीं हो सकते आप कि आपके पास एक रिक्वेस्ट आती है वो ऐसे, और चलो ठीक है रिक्वेस्ट आ गई, मान लिया कि आपकी प्रोफाइल देखी कि आप एक बहुत बड़े साइंटिस्ट हो, रिक्वेस्ट आ गई, वो भी अच्छी प्रोफाइल अपने आप की बताती है, लेकिन जब कोई इंसान आपसे इस तरह की बातें करने लग जाए कि मुझे और जानना है इस बारे में, थोड़ा सा आप मुझे इस बारे में बताओ,
पर्टिकुलरली हाँ, तो कैसे, मतलब ये तो खुद में भी पता होगा कि इतनी डिटेल इंफॉर्मेशन मांग रही है वो मेरे से।
ये थोड़ा शॉकिंग रहता है। और एक और चीज़ इसके अंदर मुझे लगती है कि आप जब इस चीज़ तरीके से कोई बात करता है, या तो आप दो चीज़ हो सकती है,
अब एक चीज बताती हूँ, नहीं व्हाट्सएप पर कुछ टाइम से देखना रेगुलर आने शुरू हो गए हैं, ठीक है, कि इंटरनेशनल कॉल्स तो बहुत अब अरे नेशनल उससे फोटो नहीं, नंबर यहीं का होगा, फोटो किसी अंग्रेजन उसकी लगी होगी, और वी गॉट योर रिज्यूमे, कभी तो नौकरी डॉट कॉम से, कभी एक इंडीड कर, मतलब अलग।
इंटरनेशनल कॉल्स, कभी इस तरीके से
अब ऑनलाइन जो पोर्टल है ना, अब इनके उससे कि लिंक्डइन से, लिंक्डइन से बहुत वो आने लगे हैं, तो लोग अब इनका मिसयूज करने लगे हैं।
लिंक्डइन से भी
तो आपका ये मैं अपने उससे बताया आपको, अब ये भी आएगा कि क्या बोलते हैं, आपका सीवी हमने वहां से वो करा है, तो कोई डिस्कशन हो सकता है क्या ये वो, फिर लिंक के लिए भी बोलेंगे कि इस पे एक बार रजिस्टर करा दो वो, पर नहीं करना है ऐसे, कोई वो नहीं करता कि तू ये देखना हर ऑनलाइन पोर्टल से शुरू कर दिया है
लिंक पे क्लिक कर दो, लिंक कर दो। दो तरीके से इंफॉर्मेशन फिर लीक होती है। या तो मान लो साइंटिस्ट है, उसने उससे पूछा, उस लड़की ने पूछा क्या करते हो तुम, बताया होगा आदमी सोचता है ना कि इतना इंप्रेस कर दूं कि मैं ये खुफिया डिपार्टमेंट की लड़की सोचे कि वो भाई साहब ये तो गजब ही आदमी है।
कि हाँ मैं ये हाँ।
तो वो दो तरीके होते हैं कि आपको प्यार मिल जाएगा और ऐसे आपको फील कराना कि आप शो ऑफ करते हो अपना कि मैं ये भी करता हूँ, मैं तो ये इस मिसाइल वाले काम में भी हूँ, ये भी, फिर होगा अच्छा ये
हाँ कि यार तो ये तो बहुत ही वो है हाँ। बट जो भी यार मैं ये सोचती हूँ कि चलो ठीक है नॉर्मल एम्प्लॉय है जो नए नए जॉब कर रहे हैं, लेकिन ये तो बताया ना अच्छे यार एक किसी लेवल पे इतना तो सबको प- एक बात बताओ, अगर नॉर्मल बिजनेसमैन भी है ठीक है, उसे कोई ऐसे बोलने लगे कि ये लिंक है क्लिक कर दो, वो भी एक बार इतना तो दिमाग लगाएगा ही।
छत्तीस बार सोचेगा। और, और आज के टाइम यार आपको पता ही है कि किस तरीके से साइबर क्राइम होता है, किस तरीके से आपको पता है कि इंटरनेट की दुनिया और इंटरनेट की दुनिया में आपको आ, किसी भी तरीके से फ्रॉड किया जा सकता है।
हाँ। हम्म।
इसलिए आप देखोगे टीवी पे भी आरबीआई तक के एड्स आते हैं, यूपीआई के एड्स आते हैं कि इस तरीके से आप बच सकते हो, किसी फ्रॉड लिंक पे क्लिक ना करें और हर एक चीज़।
कितने हाँ। हाँ।
और ये पास्ट अभी कुछ टाइम पहले हाल ही में डीआरडीओ साइंटिस्ट का आया था।
डीआरडीओ के साइंटिस्ट हाँ।
और ये सिर्फ उनके लिए नहीं, ये एक आम इंसान के लिए भी ये न्यूज़ सबक होती है कि आपको जांच पर रख के, वो कहते हैं ऑनलाइन वाला प्यार भैया बहुत खतरनाक है, बच के।
हाँ।
और ये चीज़ तो बहुत शॉकिंग है कि मतलब इस पोस्ट पर होके क्या इनकी काउंसलिंग, इनकी काउंसलिंग भी ऑब्वियसली होती है, हर एक चीज़ होती है।
हाँ। पर फिर उसके बाद भी।
आप अपना पॉइंट ऑफ व्यू शेयर कर सकते हैं इस बारे में। मिलते हैं वीडियो के साथ, बाय बाय, टेक केयर।